राधे राधे, जय श्री कृष्णा। kahani sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, रविवार का दिन सूर्य देव को समर्पित है। ऐसी मान्यता है कि अगर रविवार के दिन सूर्य देव की श्रद्धा पूर्वक पूजा अर्चना की जाए तो मनुष्य के जीवन में सुख, समृद्धि और धन संपत्ति के साथ साथ संतान सुख की प्राप्ति होती है। साथ ही शत्रुओं से सुरक्षा होती है। सूर्य देव का व्रत करने के साथ साथ अगर आप इनकी व्रत कथा सुनते हैं तो आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूर्ण होती है। आइए चलते हैं कि surya dev ki katha क्या है, जानें। प्राचीन काल में एक बुढ़िया थी जो नियमित रविवार के दिन सूर्य उदय से पूर्व उठकर नित्य कार्यों से निवृत्त होकर अपने आंगन को गाय के गोबर से लीपती थी, जिससे वो स्वच्छ हो सके। इसके साथ ही वो सूर्यदेव की पूजा अर्चना करती थी, साथ ही व्रत कथा सुनती या सुनाती थी। दिन में वो एक बार भोजन करती थी, उससे पहले सूर्य देव को भोग लगाती थी। सूर्य देव उस बुढ़िया से बेहद प्रसन्न थे, यही कारण था उसे किसी तरह का भी कष्ट नहीं था। वह धन धान्य से भरपूर थी। जब उसकी पड़ोसन ने देखा कि बहुत वह सुखी है तो उसने बुढ़िया से जलने लगी। बुढ़िया के घर में गाय नहीं थी, इसलिए वो अपनी पड़ोसन के आंगन से गोबर लाती थी, क्योंकि उसके यहाँ गाय नहीं थी। पड़ोसन ने बुढ़िया को परेशान करने के लिए कुछ सोचकर गाय को अपने घर के अंदर बांध लिया। अगले दिन रविवार था। बुढ़िया को आंगन लीपने के लिए जब गोबर नहीं मिला, इसी के चलते बुढ़िया सूर्य देवता को भोग नहीं लगा सकी। साथ ही उसने खुद भी भोजन नहीं किया और पूरे दिन भूखी प्यासी बैठी रही। भूख प्यास से व्याकुल पता नहीं उसे कब नींद आ गई और वह सो जाती है। अगले दिन जब वह सोकर उठी तो उसने देखा कि उसके आंगन में एक अति सुंदर गाय बछड़े के साथ बंधी है। बुढ़िया गाय को देखकर हैरान रह गई। उसने गाय को चारा खिलाया। वहीं उसकी पड़ोसन बुढ़िया के आंगन में बंधी सुंदर गाय और बछड़े को देखकर और भी अधिक जलने लगी। एक दिन पड़ोसन ने उसकी गाय के पास सोने का गोबर पड़ा देखा तो वह गोबर को उठाकर अपनी गाय के गोबर के साथ रख दिया। सोने के गोबर से पड़ोसन कुछ ही दिनों में धनवान हो गई। ये दिन रात चलता रहा। कई दिन तक बुढ़िया को सोने के गोबर के बारे में कुछ नहीं पता चला। ऐसे में बुढ़िया पहले ही दिन की तरह सूर्य देव का व्रत करती रही, साथ ही कथा सुनती रही। इसके बाद एक दिन सूर्य देव को पड़ोसन की चालाकी का पता चला। तब उन्होंने तेज आंधी चला दी। तेज आंधी को देखकर बुढ़िया ने अपनी गाय बछड़े सहित अंदर बांध ली।
अगले दिन जब बुढ़िया सोकर उठी तो उसने देखा कि गाय के पास तो सोने का गोबर पड़ा है। यह देखकर वह आश्चर्यचकित रह गई। तब से लेकर आगे तक वह बुढ़िया नित्य ही अपनी गाय को अंदर बांधने लगी। कुछ ही दिन में बुढ़िया बहुत धनी हो गई। बुढ़िया को सुखी और धनी स्थिति में देखकर पड़ोसन और भी उससे जलने लगी। बुढ़िया को धनवान देखकर पड़ोसन अपने पति को समझा बुझाकर नगर के राजा के पास भेजती है। जब राजा ने उस सुंदर गाय को देखा तो वह बहुत खुश हुआ। सोने के गोबर को देखकर तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। नगर के राजा ने अपने सैनिकों को बुढ़िया के पास भेजा और सुंदर गाय को अपने महल में मंगवा लिया। सुबह जब राजा उठकर देखता है कि गाय ने सोने का गोबर किया है तो उसके आश्चर्य का ठिकाना न रहा। वहीं बुढ़िया भूखी प्यासी रहकर सूर्य देव से प्रार्थना करती रही। सूर्य देव को उस बुढ़िया पर दया आ गई। उसी रात सूर्य देव राजा को स्वप्न देते हैं और कहते हैं, हे राजा, बुढ़िया की गाय बछड़ा तुरंत उसे वापस कर दे। अगर ऐसा नहीं करेगा तो तुझ पर परेशानियों का पहाड़ टूट पड़ेगा। सूर्यदेव ने स्वप्न में राजा को बुरी तरह डरा दिया। इसके बाद राजा ने बुढ़िया को गाय तथा बछड़ा लौटा दिया। राजा ने बुढ़िया को ढेर सारा धन दिया, वह अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी। वहीं राजा ने पड़ोसन और उसके पति को सजा दी। इसके बाद राजा ने पूरे राज्य में घोषणा करवा दी कि रविवार को हमारे राज्य में हर कोई व्रत करेगा। सूर्यदेव का व्रत करने से व्यक्ति धन धान्य से भरपूर हो जाता है, साथ ही उत्तम संतान की प्राप्ति हो, घर में खुशहाली आती है। तो भक्तों, ये थी सूर्य नारायण व्रत कथा। आप आपके परिवार पर सदा सूर्य नारायण की कृपा दृष्टि बनी रहे, इसी शुभकामना के साथ अगर प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।